वक्त हो गया chhattisgarh की पांच बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते हुए बता दें, बस्तर जिले में संचालित विकसित भारत संकल्प यात्रा की गतिविधियों का जायजा लेने के लिए भारत सरकार के ज्वाइंट सेक्रेटरी पीयूष सिंह गुरुवार को जगदलपुर पहुंचे, जहां ज्वाइंट सेक्रेटरी सिंह ने गुरुवार की शाम जिला कार्यालय के आस्था सभा कक्ष में विकसित भारत संकल्प यात्रा की समीक्षा बैठक ली। उन्होंने जिले में संकल्प यात्रा और शिविर के आयोजन की तैयारी, रूट चार्ट, शासकीय योजनाओं का प्रचार प्रसार, सभी ग्राम पंचायतों में शिविर का आयोजन कर लोगों को योजनाओं से जोड़ने और संकल्प यात्रा के बिंदुओं के अतिरिक्त अन्य शासकीय योजनाओं से आमजनों को दी जा रही सेवाओं के लिए जिला प्रशासन की सराहना की। दूसरी खबर की ओर चलते हुए बता दें, कबीरधाम जिले की आंगनबाड़ी कार्यकर्ता शुक्रवार यानी कि आज अपनी विभिन्न मांगों को लेकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन व रैली करने वाली हैं। यह आयोजन छग वीरांगना आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ के बैरन तले होगा। तीसरी खबर की ओर चलते बता दें, जिला शिक्षा अधिकारी ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए जिले में मरवानी ब्लॉक में उन शिक्षकों को सस्पेंड कर दिया जो शराब के नशे में स्कूल आते थे। वीओ की शिकायत पर यह कार्रवाई की गई है। और चौथी खबर की ओर चलते बता दें, chhattisgarh में मौसम का मिजाज बदला हुआ है। पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव से प्रदेश में लगातार न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। इससे ठंड में थोड़ी कमी आई है। हालांकि नमी हवाओं के कारण ठंड बनी हुई है। प्रदेश में बीते दिनों गुरुवार को मौसम शुष्क रहा। सबसे ठंडा इलाका अंबिकापुर रहा। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में आने वाले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान गिरने की संभावना है। इसके बाद न्यूनतम तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं है। न्यूनतम तापमान गिरने की वजह से ठंड में बढ़ोतरी होगी। मौसम एक्सपर्ट्स का कहना है कि 15 जनवरी के बाद ठंडी हवाओं का आगमन होगा। इससे तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी और ठंड में बढ़ोतरी होगी। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, कोरबा वन विभाग की टीम को उस समय बड़ी सफलता हाथ लगी जब सुदूर वनांचल गांव में रहने वाले बढ़ई के घर दबिश दी गई। अपने घर में बढ़ई बड़े पैमाने पर बीजा की लकड़ी से सिलपट खिड़की के अलावा दरवाजे तैयार कर खपाने की तैयारी कर रहा था। उसी निशानदेही पर टीम ने करीब सवा लाख रुपए कीमती इमारती लकड़ी के अलावा फर्नीचर बनाने में उपयोग किए जाने वाले औजार जब्त किए। मामले में आरोपी के खिलाफ वन अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई है। ऐसी ही chhattisgarh की तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहे Public Asia News से।